Hey guys, welcome to vlogswithmayra। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपने बाथरूम का पूरा का पूरा डीप क्लीनिंग करने वाली हूँ, क्योंकि हफ्ते में हमें अपने बाथरूम को पूरी की पूरी तरह डीप क्लीनिंग करनी चाहिए। अगर आपका बाथरूम बहुत ही साफ़ सुथरा अच्छा सा दिखता है तो आपको भी खुशी मिलती है और अलग से अलग से एनर्जी आती है, क्योंकि कमरा किचन हम लोग तो साफ़ करते ही रहते हैं, तो क्यों ना आज बाथरूम की सफाई की जाए। तो अभी मैंने आपको दिखाया कि ये जो मेरा बाथरूम है, यहाँ पे ये देखिए चिपचिपी सी, काली सी, मैली सी इस तरह से परत जमी हुई है। काफ़ी टाइम से मैं सोच रही थी कि मैं इसे अच्छे से क्लीन करूँ, लेकिन मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं लग पा रहा था। वैसे तो मैं बाथरूम को बहुत अच्छे से सफाई कर लेती हूँ, लेकिन जो एक डीप क्लीनिंग होती है हफ्ते में, वो इस तरह से करनी चाहिए। यहाँ पे मैंने आईएमसी का टॉयलेट क्लीनर आपके सामने भी थोड़ी देर पहले चार से पाँच बूंद इसकी डाली है। और इस तरह से जो आपके पास एक ब्रश रहता है, इसे इस तरह से सारे फर्श में मल दीजिए, और जब तक इसमें ज़्यादा से ज़्यादा झाग पैदा ना हो जाए। बाथरूम सभी को साफ सुथरी चमचमाती हुई अच्छी लगती है। अगर गंदी बाथरूम हो तो किसी को भी पसंद नहीं आती है। तो ये देखिए यहाँ पे जब मैंने आ, पानी डाला था तो साफ़ हो गया था। और ये है दूसरी जगह, यहाँ पे भी मैंने आ, चार से पाँच बूंद टॉयलेट क्लीनर की इस तरह से डाल दी है, क्योंकि यहाँ पे भी मुझे काली काली जो परत है वो दिख रही थी। कभी भी आपको अगर अपने बाथरूम की अच्छे से डीप क्लीनिंग करनी है तो उसके लिए या तो संडे चूज कर लीजिए या एक हफ्ते में एक दिन सैटरडे चूज कर लीजिए। तो आज है सैटरडे का दिन, क्योंकि सैटरडे दिन के दिन क्या होता है, मेरे कपड़े भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं शाम के टाइम धोने के लिए, और सुबह मॉर्निंग के टाइम मैं अच्छे से इसकी डीप क्लीनिंग कर लूँगी। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए झाग पैदा हो गया है, और इस तरह यहाँ पे इसे छोड़ दीजिए थोड़ी देर के लिए, और फिर आप आ जाइए दरवाजे की तरफ, क्योंकि बाथरूम का जो डोर होता है, छींटे वीटे उसमें काफ़ी हद तक पड़ जाते हैं, हम कभी ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन अगर आप बारीकी से देखो तो बहुत ही गंदा, बहुत ही बेकार ये लगता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे भी जो क्लीनर था उसको मैंने यहाँ पे बाथरूम में भी लगा दिया है, और बहुत ही बेस्ट रिजल्ट इसका है, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। इसीलिए मैं उसी से पूरे बाथरूम की, पूरे टॉयलेट की और आ, ये जो मेरा डोर है इसकी भी मैं उसी से सफाई करती हूँ। अलग से मुझे लाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती होगी। आप सोच रहे होंगे कि ये बोल रही है कि टॉयलेट क्लीनर है, लेकिन ये बाथरूम आपकी जो फर्श है, टाइल है, बहुत ही अच्छे से इसमें चमक आ जाती है।
तो ये देखिए मैंने अच्छे से पानी से इसे धो लिया है और मेरा जो डोर है बाथरूम का इस तरह से चमक रहा है। तो अभी हम आ जाते हैं सामने वाली टाइल पे। यहाँ पे भी मैंने इसी तरह से ब्रश में उसे थोड़ा सा लेके चारों तरफ से मैंने इसे रगड़ दिया है। जब आप इस तरह से अपने बाथरूम की डीप क्लीनिंग करते हो, हफ्ते में, दस दिन में, बीस दिन में, जब भी आपको लगे कि मुझे आज टाइम है तो पूरी डीप क्लीनिंग कर दीजिए। बहुत ही अच्छा लुक आता है बाथरूम में। कोने कोने जहाँ भी आपको लगता है कि छींटे ज़्यादा से ज़्यादा पड़ते हैं, चारों तरफ से आप हफ्ते में एक दिन तो आपको बाथरूम की डीप क्लीनिंग करनी चाहिए, क्योंकि बाथरूम अगर साफ़ सुथरा है, चमकता दमकता है, तो फिर मन क्या, आपको तो बाथरूम में बार बार देखने का मन करता है। तो एक हाउसवाइफ की जो दिनचर्या आपको पता ही है कैसी होती है, आ, कमरे की सफाई हो गई, अपने किचन की सफाई हो गई, लेकिन उसके साथ साथ आपको बाथरूम को भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए। तो यहाँ पे जितने भी कोने थे, जितने भी यहाँ पे टाइल थी लगी हुई, मैंने इनको अच्छे से चमका दिया है। ये देखिए, अगर आप इस तरह से अपनी क्लीनिंग करते हैं बाथरूम की तो आपका बाथरूम हमेशा चमकता दमकता रहेगा। तो ये यहाँ पे एक ही नल लगा हुआ है और यहाँ पे भी मैंने अच्छे से इसी तरह से ब्रश की सहायता से सफाई कर दी है। देखिए आपको कोई भी इसमें झंझट नहीं लगेगा, क्योंकि हफ्ते में एक दिन तो आप इस तरह से कर ही सकते हैं। और कई लोग वीडियो में बताते हैं कि बाथरूम में विनेगर रगड़ा जाए, नींबू रगड़ा जाए। हाँ, वो अच्छा बताते हैं क्योंकि इस तरीके से भी सफाई हो जाती है। लेकिन अगर किसी के पास एट अ टाइम नींबू नहीं है, विनेगर नहीं है, तो आप इस तरह से जो क्लीनर होता है या आपके पास हार्पिक होता है, इस तरह से आप उसे साफ़ कर सकते हो, क्योंकि मामूली छोटे-छोटे घरों में ये आसानी से मिल जाता है। यहाँ पे ये डोर है जो अंदर की तरफ खुलता है, वो मैंने बाहर की तरफ आपको बताई थी। और जब हम दरवाज़ा बंद करते हैं अंदर बाथरूम की तरफ से, तो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा गंदगी हुई थी। तो यहाँ पे भी मैंने इसे अच्छे से क्लीनर से साफ़ कर दिया था। और ये देखिए जो डोर है वो पहले वाली अवस्था में आ गया है। तो आप देख सकते हैं लास्ट का जो ये लुक है, यहाँ पे ये देखिए मेरा जो बाथरूम है कितना चमचमाता हुआ नज़र आ रहा है। और जहाँ पे मैंने आपको बताई थी कि डार्कनेस थी, वहाँ पे भी मुझे बहुत ही साफ एकदम चमकता दमकता बाथरूम मेरा नज़र आ रहा है। तो ये देखिए, अगर इस तरह से आप सफाई करते हो अपने बाथरूम की तो आपको दिखने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। ये देखिए एकदम टाइल तो लग रही है ना क्लीनिंग अच्छी। तो बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी बिना किसी झंझट के। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। Okay bye.